Hey guys, right angle academy में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं योगेश छूटवाल। आज अपन जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है आपका Climatic Regions of Rajasthan, राजस्थान के जलवायु प्रदेश। पिछली वाली क्लास में अपन ने राजस्थान की जो जलवायु थी उसका इंट्रोडक्शन पढ़ा था अपन ने, और कितनी आपके सीजन्स में अपन शीत ऋतु में हो गया आपका, ग्रीष्म, ग्रीष्म ऋतु में हो गया और वर्षा ऋतु में हो गया, इस प्रकार से अपन ने तीन डिवीजन उसके किए थे। लेकिन आज पूरे का पूरा जो राजस्थान है उसको कितने जलवायु प्रदेशों में अपन विभाजित कर सकते हैं उस पे बेसिकली अपन बात करने वाले हैं। इंट्रोडक्शन के अलावा ये एडवांस स्टेज वाली जो क्लास है वो अपन आज इसको डिस्कस करेंगे कि जलवायु प्रदेश, अब जलवायु प्रदेश आपके होते हैं वो कौन-कौन सी चीजें डिसाइड करती हैं। जलवायु की अपन ने पिछली बार परिभाषा पढ़ी थी, अपन ने एक तो पढ़ा था अपना मौसम और एक जलवायु। भाई मौसम है वो हो गया आपका वेदर और एक हो गई क्लाइमेट। अब क्लाइमेट क्या होती है कि एक तो बहुत बड़ा तो रीजन होना चाहिए, बहुत बड़ा क्षेत्र होगा क्लाइमेट के लिए। जलवायु जो वर्ड की अपन बात कर रहे थे कि बहुत बड़ा क्षेत्र हो गया, क्षेत्र हो गया वो विस्तृत होगा आपका, विस्तृत क्षेत्र। मतलब मैं ये कहूं कि जयपुर की जलवायु तो ये टेक्निकली गलत होगा क्योंकि जयपुर एक सिटी है, शहर है, छोटा है। विस्तृत जलवायु की अपन बात करेंगे, विस्तृत क्षेत्र जैसे कि यूरोप की जलवायु, अफ्रीका की जलवायु, भारत की जलवायु, राजस्थान एक वाइड स्प्रेड हो गया, रीजन हो गया। क्षेत्र अपन बात करें तो विस्तृत होगा। एक अपन मैं बोलूं कि आज की राजस्थान की जलवायु, ये भी टेक्निकली गलत हो गया। कई बार इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है ये कि राजस्थान की भाई आज 17 जून की जो राजस्थान है उसकी जलवायु क्या होगी, नहीं कह सकते। आज का मौसम की अपन बात करेंगे, जो इसमें समयांतराल रहेगा, किसमें, जलवायु में जो समयांतराल में जो टाइम डिफरेंस रहेगा वो भी आपका ज्यादा रहेगा, लॉन्ग रहेगा। जैसे कि आपका 50 साल, 100 साल, 200 सालों में जलवायु आपकी डिसाइड होती है, 100 वर्ष की अपन बात करें। और फैक्टर्स कौन-कौन से होंगे आपके, फैक्टर्स की अपन बात करें कि इसके जलवायु के फैक्टर्स हो गए तापमान, एक बड़ा फैक्टर हो गया आपका तापमान। राजस्थान है, उसके प्रदेश है, रीजन्स है, उसमें तापमान कितना है, ज्यादा है, कम है। फिर दूसरा फैक्टर अपने का निकल के आ रहा है वर्षा या फिर हो गई रेनफॉल, ये आपका टेम्परेचर, यहां पे रेनफॉल तापमान कितना है, ह्यूमिडिटी ये आपका एक फैक्टर हो गया, ह्यूमिडिटी कैसी है किसी भी क्षेत्र की। तो इस प्रकार से ये जो फैक्टर्स हैं, तापमान कितना है, वर्षा कितनी होती है, 50 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर, ह्यूमिडिटी कितनी है, कितना परसेंट है ह्यूमिडिटी आपकी, तो ये सभी जो फैक्टर्स हैं ये सब मिला के जलवायु को निर्धारित करते हैं। और जलवायु हमेशा विस्तृत क्षेत्र हो की कोई भी एक स्थान, एक गांव, क्षेत्र, तहसील की नहीं होगी और समयांतराल भी इसमें ज्यादा होगा। कई बार आपने न्यूज चैनल पे सुना होगा आज के मौसम का हाल जानते हैं, तो वो आज के मौसम की बात करें, आज की जलवायु नहीं बोलेंगे। कल का वेदर फोरकास्ट है, कल का वेदर फोरकास्ट है, मौसम का पूर्वानुमान लगाएंगे, जलवायु का नहीं। जलवायु क्या होता है कि बहुत सारे वर्षों में, बहुत सारे डिकेड्स में डिसाइड होती है। मानसून का अपन पैटर्न समझने की कोशिश करते हैं कि इंडिया का जो क्लाइमेट है मानसूनल क्लाइमेट है, मानसूनी जलवायु है। तो मानसून की जो हिस्ट्री है कोई दो चार दिन एक साल की नहीं है, ये हजारों सालों से चली आ रही है। अरेबियन जो व्यापारिक जो व्यापार करने के लिए जो आते थे अरब कंट्री से, उन्होंने अरबी भाषा का ही ये शब्द है मौसम। पिछले वाली क्लास में अपन ने पढ़ा था कि जो मौसम वर्ड है आपका, मौसम या फिर M A U S I M, जो मौसम वर्ड से ही मानसून की उत्पत्ति हुई है। तो जो मानसून है उसकी हिस्ट्री बहुत, टाइम पीरियड बहुत लंबा है। और इसमें जो रीजन है आपका बे ऑफ बंगाल, अरब सागर, इंडिया, पूरी क्षेत्र इसमें जो अपन बात करते हैं भारतीय उपमहाद्वीप की, तो पूरे भारतीय उपमहाद्वीप की जलवायु डिसाइड होती है। आई बात समझ में? तो आज अपन बात करने वाले हैं किसकी, राजस्थान के जलवायु प्रदेशों की। जो राजस्थान है वो स्टेट हो गया, उसके जलवायु प्रदेशों की। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे ये राजस्थान का मैप है, पॉलिटिकल मैप है, डिस्ट्रिक्ट्स इसमें दिखाए गए हैं, जो करंट में जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं अपडेट होते हैं तो वो बाद की बात है। अब ये करंट में जो डिस्ट्रिक्ट है ये राजस्थान का मैप है। इस राजस्थान के मैप में जब अपन क्लास किए थे किसकी, भौतिक विभाजन की, फिजिकल डिवीजन की बात की थी, तो वहां पे अपन ने कुछ यहाँ पे बेसिक चीजें बताई थी। बेसिक चीजें क्या, उन्हीं से कनेक्ट करके मैं जलवायु प्रदेश का भी अपन यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं बोलूं कि ये राजस्थान है, ठीक है। अब राजस्थान में 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा, ठीक है, 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा अपन खींचे, तो यहां से मैंने खींचा, ये हो गया आपका इस प्रकार से, ये एक लाइन मैंने खींच दी, ठीक है। अब ये क्या है आपकी, ये है आपकी 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा, ठीक है, आई बात समझ में। समवर्षा रेखा हो गई कितनी, 50 सेंटीमीटर, ये हो गई आपकी। एक समवर्षा रेखा मैं यहां पे और खींचता हूं, कौन सी, ये हो गई आपकी 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा, 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा। अब इसका मीनिंग क्या हुआ? आप पूछेंगे कि भाई समवर्षा रेखा का मीनिंग क्या है, 50 सेंटीमीटर है, इसका मीनिंग क्या हुआ? सीधा सा आसान शब्दों में यह हुआ कि इस रेखा पर कुछ जगह होंगी, कुछ प्लेसेस होंगे। मान लो ये डॉट से यहाँ पे कुछ प्लेसेस यहाँ पे डिनोट किए, ठीक है, यहाँ पे क्लिक किया मैंने। अब इन जगह पे किसी पे भी अपन देखेंगे तो वर्षा है, जो रेनफॉल है उसका, जो कंटिन्यूअस रेनफॉल है ईयर द ईयर, वो आपका लगभग 50 सेंटीमीटर निकल के आएगा। इस रेखा पे सारे स्थानों पर 50 सेंटीमीटर ही बारिश होती है। दूसरी अपन बात करेंगे 25 सेंटीमीटर रेखा की, तो ये हो गया आपका 25 सेंटीमीटर रेखा। तो इस पे भी जो भी बिंदु रहेंगे, कोई भी स्थान रहेगा, उन सभी स्थानों पर आपकी 25 सेंटीमीटर ही रेनफॉल होगा, बारिश होगी। इतनी चीज क्लियर है कि नहीं? अब ये जो 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा है आपकी, राजस्थान को दो भागों में विभाजित करती है। इधर अपन बात कर रहे थे फिजिकल डिवीजन में, तो यहाँ पे ये आ गया पूर्वी मैदान, ईस्टर्न प्लेन्स। यहाँ पे साउथ और ईस्ट की बात कर रहे थे तो दक्षिणी पूर्वी प्लेट्यू रीजन, दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र हो गया आपका हाड़ौती का पठार, ठीक है। इस रीजन की अपन बात कर रहे थे, दो रीजन हो गए आपके यहाँ पे, पूर्वी मैदान और दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र। अब इस 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा के पैरेलल, इसी के पैरेलल अपन बात करें इन सब जिलों में, तो यहाँ पे था अरावली पर्वत श्रृंखला। 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा के पश्चिम में इस दिशा में अपने थे क्या आंसर, थार का मरुस्थल। उसको भी मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया था, एक तो था 25 सेंटीमीटर और 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा के बीच में अर्धशुष्क मरुस्थल। ये वाला जो पोर्शन था ये था कौन सा आपका अर्धशुष्क मरुस्थल, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे प-, 25 से 50 सेंटीमीटर के बीच में बारिश होती है और इसकी जो जलवायु है अर्धशुष्क, मतलब सेमी डेजर्ट हो गया आपका, ठीक है। ये हो गया आपका अर्धशुष्क क्षेत्र। अब इस रेखा 25 सेंटीमीटर से अपन इधर जाएंगे जैसलमेर की तरफ, पूर्व पश्चिमी दिशा में जाएंगे, तो ये है आप, आपका हो गया ड्राई रीजन, बिल्कुल शुष्क क्षेत्र हो गया। तो इस प्रकार से जो फिजिकल डिवीजन है उसी के आधार पर अपन राजस्थान के जलवायु प्रदेशों को निर्धारित करेंगे। राजस्थान के जलवायु प्रदेश, ठीक है, Climatic Regions of Rajasthan. तो सबसे पहले मैं सबसे पहला वाला क्लाइमेटिक जो रीजन है उसको मैं डिसाइड करें यहाँ पे, तो वो हो गया आपका यहाँ पे शुष्क, शुष्क जलवायु, ठीक है, शुष्क जलवायु, ठीक है। अब शुष्क जलवायु को निर्धारित करें, कैसे करेंगे? शुष्क जलवायु में आपकी जो रेनफॉल होगा जीरो से 25 सेंटीमीटर के बीच में होगा। आई बात समझ में? 25 सेंटीमीटर वर्षा रेखा है, इससे इस तरफ जाएंगे पश्चिम में अपन तो 25 सेंटीमीटर से बारिश कम होती जाती है। 25 सेंटीमीटर से आपकी ये हो गई कौन सी, ये वाली रेखा, ये वाली रेखा है आपकी, ये हो गई आपकी 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा। तो इन दोनों के बीच में 25 और 50 के बीच में जो रीजन है आपका वो हो गया आपके अर्ध, अर्ध शुष्क, अर्ध शुष्क जलवायु, ठीक है। कितनी हो गई आपकी, दो, दो जल-, जलवायु रीजन हो गए, पहला ये हो गया आपका, दूसरा ये हो गया अर्ध शुष्क जलवायु, ठीक है। अब मैं आपसे पूछूं एक क्वेश्चन आप कि पचा-, 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा है, उससे अपन पूर्वी दिशा में अपन राजस्थान में जाएंगे तो रेनफॉल है जो वर्षा है बढ़ेगी या घटेगी? तो यहां 50 सेंटीमीटर से पूर्व की दिशा में अपन जाएंगे तो बारिश आपकी धीरे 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 बढ़ने लगती है और पश्चिम में जाएंगे तो बारिश आपकी घटने लगती है। तो यहां ये जो दूसरा अर्धशुष्क वाला, अ, जो रीजन है इसको अपन कहें कि सेमी डेजर्ट, ठीक है, ये सेमी डेजर्ट हो गया आपका, ये हो गया डेजर्ट रीजन हो गया आपका, डेजर्ट, डेजर्ट रीजन हो गया एक और दो, ठीक है। इसमें कितना, इसमें जो रेनफॉल हो रहेगा 25 से 50 सेंटीमीटर के बीच में। आई बात समझ में? अब अपन बात करने वाले हैं पूर्वी प्लेन की, ठीक है। पूर्वी प्लेन, ईस्टर्न जो प्लेन है, ठीक है, ईस्टर्न प्लेन को मैं यहां पे अंकित करें इस प्रकार से, ईस्टर्न प्लेन की अपन बात करें तो ये वाला जो पूरा का पूरा रीजन है, ये वाला जो पूरा का पूरा रीजन है, ये आपका था ईस्टर्न प्लेन। यहां पे लेकिन जो, अ, रेनफॉल होगा वो 50 सेंटीमीटर से बढ़ेगा, तो जो रेनफॉल है वो हो गया आपका 50 से 80 सेंटीमीटर वर्षा यहाँ पे होगी, ठीक है। तो इसको कहा जाएगा यहाँ पे उप आर्द्र। देखो मैंने शुष्क के साथ में यहाँ पे ले लिया अर्ध शुष्क, ठीक है। शुष्क जलवायु मरुस्थलीय, अर्ध शुष्क उससे थोड़ा सा कम मरुस्थल होगा। अब धीरे धीरे अपन इधर आएंगे तो बारिश बढ़ती जाएगी, तो पूर्वी मैदान में तो ये वाला हो गया 50 से 80 सेंटीमीटर वर्षा। अब उससे भी अपन इस तरफ आएंगे दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र में, तो वहां पे जो रेनफॉल है वो है आपका 80 से 120 सेंटीमीटर वर्षा।
इस क्षेत्र में दक्षिणी पूर्वी जो पठार है उस क्षेत्र में, यहाँ पे अपन बात करते हैं, तो इस क्षेत्र में दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र में आपकी बारिश कितनी हो जाएगी, 80 से 120 सेंटीमीटर। अब राजस्थान के अपन कुछ जगहों की अपन बात करने वाले हैं जिसमें जो बारिश है आपकी 150 सेंटीमीटर वर्षा तक पहुँच जाती है। उसमें कौन-कौन से रीजन है आपके, उसमें है आपका एक तो सिरोही वाला जो रीजन है, ये वाला जो सिरोही का रीजन है, इसको अपन मैं इस, इस प्रकार से दिखा देते हैं। डूंगरपुर बांसवाड़ा में ये वाला जो दक्षिणी राजस्थान का एकदम टिप पे जो क्षेत्र है ये वाला हो गया। एक जो साउथ झालावाड़ में जो ये वाला रीजन है, थोड़ा सा रीजन है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो ये तीन जगह पे, एक तो सिरोही हो गया आपका, दूसरा बांसवाड़ा में आपका ये क्षेत्र हो गया दक्षिणी बांसवाड़ा, और दक्षिणी झालावाड़ का ये क्षेत्र हो गया। यहाँ पे बारिश होएगी आपकी 150 सेंटीमीटर वर्षा, ठीक है। अब मैं उल्टा चलता हूं, इसको वाइस वर्षा करते हैं। कैसे, देखिए कि सबसे ज्यादा बारिश अपनी होएगी यहाँ पे कहां पे, सिरोही, दक्षिणी बांसवाड़ा और दक्षिणी झालावाड़ में, कितनी, 150 सेंटीमीटर वर्षा रेखा। अब इससे अपन पश्चिम में जा रहे हैं, इसके पश्चिम में अपन जा रहे हैं, इसके पश्चिम में, तो ये हो गया आपका दक्षिणी पूर्वी पठार, साउथ ईस्टर्न प्लेटू रीजन। तो इसमें जो बारिश है आपकी <coughs> 150 से कम होके कितनी हो गई, 80 से 120 सेंटीमीटर। फिर उसके भी पश्चिम में जाएँगे अपन, यहाँ पे यह है पूर्वी मैदान, तो वहाँ पे बारिश हो गई 80 से 120 से कम होके हो जाएगी 50 से 80 सेंटीमीटर, ठीक है। अब 50 से 80 है, उससे अपन इस तरफ जाएँगे पश्चिम में, तो यहाँ पे आई 25 से 50 सेंटीमीटर, और ये हो गया आपका 0 से 25 सेंटीमीटर। इस प्रकार से ये घटती जाएगी। अब ये जो वाला जो रीजन है, मैक्सिमम जो बारिश हो रही है यहाँ पे, तो वो कैसा रीजन होगा आपका, अति आर्द्र, हाईली ह्यूमिड। इसको अपन बोलेंगे अति आर्द्र, आर्द्र मतलब ह्यूमिड या फिर हाईली ह्यूमिड, ठीक है। आई बात समझ में। ये किस प्रकार की जलवायु होती है आपकी, सदाबहार प्रकार की, एवरग्रीन फॉरेस्ट जो आपके पाए जाते हैं, सदाबहार प्रकार की। ये जो जलवायु हो गई आपकी सदाबहार प्रकार की, क्योंकि यहाँ पर बारिश है वो आपकी 150 सेंटीमीटर वर्षा रेखा होती है, वर्षा है, ठीक है, अति आर्द्र की। अब इसके साथ में ही एडजॉइंट यहाँ पे दक्षिणी पूर्वी पठार वाला क्षेत्र है, ये वाला दक्षिणी पूर्वी पठारी क्षेत्र है जिसको अपन बिंदु बिंदु से दिखा देते हैं, डॉट डॉट से, ये वाला रीजन। यहाँ पे जो बारिश है 80 से 120 में, उसको अपन ने बोल दिया कौन सी, आर्द्र जलवायु। अति आर्द्र उससे कम हो गई आर्द्र, मतलब ह्यूमिड जलवायु, ह्यूमिड क्लाइमेट।
ह्यूमिड क्लाइमेट, ठीक है। उससे कम जब बारिश हो रही है यहाँ पे 50 से सेंटीमीटर पूर्वी राजस्थान में, पूर्वी मैदान में, ईस्टर्न प्लेन्स में, उसको मैंने बोल दिया आर्द्र से कम, उप आर्द्र। आई बात समझ में? सब ह्यूमिड, सब ह्यूमिड टाइप का क्लाइमेट हो गया। आई बात समझ में? ये हो गया आपका हाईली ह्यूमिड, ये हो गया आपका कौन सा, हाईली ह्यूमिड, ठीक है। ये हो गया आपका ह्यूमिड, उससे कम, उससे कम आपका हो गया उप आर्द्र, सब ह्यूमिड हो गया। उससे कम यहाँ पे आएंगे तो अर्ध शुष्क क्षेत्र हो गया 25 से 50 सेंटीमीटर, और सबसे कम यहाँ पे हो गया आपका शुष्क जलवायु। आई बात समझ में? अब इसकी तुलना, अब ये टोटल कितने हो गए राजस्थान के जलवायु प्रदेश हो गए आपके 5 जलवायु प्रदेश, ठीक है। राजस्थान के जो जलवायु प्रदेश हो गए आपके यहाँ पे हो गए 5, उसको मैं एक एक करके नाम लिखता हूं यहाँ पे, 1 2 3 4 5। सर्वाधिक बारिश से अपन कम बारिश की ओर अपन चल रहे हैं, ऊपर से नीचे। तो ये हो गया आपका अति आर्द्र, मतलब हाईली ह्यूमिड, हाईली ह्यूमिड जलवायु हो गई, ठीक है। ये हो गई आपकी आर्द्र जलवायु सेकंड नंबर पे। थर्ड नंबर पे उप आर्द्र, सब ह्यूमिड, सब ह्यूमिड, ये हो गई आपकी ह्यूमिड। तीन हो गए आपके। आर्द्र से याद रखो, आर्द्रता ह्यूमिडिटी से याद रखो, सबसे ज्यादा रहेगी तो अति आर्द्र, उससे कम आर्द्र, उससे कम उपार्द्र, highly humid, humid, sub humid. आई बात समझ में? इन तीनों को अपन एक जोन में रख सकते हैं। उसके बाद में आएगी आपकी कम, बिल्कुल बारिश यहाँ पे तो रेनफॉल है, यहाँ पे एक से पांच, पांच की तरफ जाएंगे तो धीरे धीरे आपका कम होता जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका अर्ध शुष्क, सब, सब डेजर्ट या सब ड्राई, सब डेजर्ट हो गया, मतलब अर्ध शुष्क जलवायु। और ये हो गई आपकी शुष्क जलवायु, ये हो गई आपकी कौन सी, शुष्क जलवायु, ड्राई, ये हो गई आपकी ड्राई या फिर डेजर्ट, ठीक है। अब अपन बात करें इनके रेनफॉल की, तो अति आर्द्र यहाँ पे 150 सेंटीमीटर बारिश हो जाएगी, यहाँ पे हो जाएगी आपकी कितनी, 80 से 120 सेंटीमीटर बारिश हो जाएगी। उप आर्द्र जलवायु कितनी हो जाएगी, 50 से आपकी 80 सेंटीमीटर हो जाएगी। अर्ध शुष्क जलवायु कितनी हो जाएगी आपकी, 25 से 50 सेंटीमीटर।
25 से आपकी 25 से 50 सेंटीमीटर, और ये हो गई 25 से आपकी 0 सेंटीमीटर। इसको कह सकते हैं 120 से 150 सेंटीमीटर के बीच के। तो इस प्रकार से जो रेनफॉल है आपका धीरे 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 कम हो रहा है। और पाँच आपके हो गए जलवायु प्रदेश, क्लाइमेटिक रीजन्स हैं आपके राजस्थान में पाँच हो गए। उनमें से भी कई बार क्या होता है कि अति आर्द्र और आर्द्र को एक ही साथ रख लेते हैं कि भाई है तो आर्द्र ही, उससे कम उपार्द्र, तो इसको अपन एक काउंट करते हैं तो आपके हो गए चार क्लाइमेटिक रीजन। आई बात समझ में? चार क्लाइमेटिक रीजन हो गए। अति आर्द्र और आर्द्र को, हाईली ह्यूमिड और ह्यूमिड को एक साथ अपन ने रख लिया, फिर उप आर्द्र, अर्ध शुष्क और शुष्क ड्राई रीजन हो गया। तो इस प्रकार से राजस्थान के चार क्लाइमेटिक रीजन हो गए। अगर अपन अति आर्द्र और आर्द्र को अलग-अलग रखते हैं, सेपरेट रखते हैं, तो टोटल पाँच फिजिकल, फिजिकल डिवीजन नहीं आपके क्लाइमेटिक रीजन्स हो गए। एक बार मैप में अपन फिर से चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि राजस्थान की जो क्लाइमेट है, जलवायु है, उसको अपन इंटरनेशनल लेवल पे कंपैरिजन करें, तुलना करें, तो यहाँ पे ये ये जलवायु है किस प्रकार की होगी और ये वाली किस प्रकार की, तो उसकी अपन बात करने वाले हैं। तो शुष्क जलवायु जो ड्राई क्लाइमेट है आपका, जीरो से 25 सेंटीमीटर वर्षा है, तो ये बात हो गई आपकी किस प्रकार से सहारा मरुस्थल है आपका, कहां पे? अफ्रीका में, अफ्रीका में सहारा मरुस्थल है। उसी प्रकार की जलवायु राजस्थान में इन जिलों में देखने को मिलती है। क्लियर है, बात समझ में आई? दूसरी जलवायु है यहाँ पे अर्धशुष्क प्रकार की जलवायु, 25 से 50 सेंटीमीटर बारिश है। तो इसकी तुलना किससे कर दी अपन ने? स्टेपी प्रकार की जलवायु, स्टेपी प्रकार की जलवायु, steppe, S T E double P E, steppe प्रकार की जलवायु, जहां पे छोटी प्रकार की घास होगी, स्टेपी प्रकार की। वो अर्ध शुष्क में तो क्या होगा कि जो वेजिटेशन है आपका बिल्कुल कम देखने को मिलेगा, नागफनी, कैक्टस इस प्रकार के, इसमें हल्की फुल्की घास अपने को देखने को मिल सकती है स्टेपी प्रकार की जलवायु में। ठीक है, अब जो उप आर्द्र जलवायु है यहाँ पे पूर्वी मैदान में, वो यह कैसी किसी प्रकार की होगी आपकी डेसिड्यूअस प्रकार की। डेसिड्यूअस का मीनिंग होता है आपका पतझड़ वाली, पतझड़ वाली, ठीक है। और घना जो आपके, जो आपका रहेगा वेजिटेशन, वनस्पति रहेगी, वो घनी वनस्पति रहेगी। और जब आपका ड्राई सीजन आएगा उसमें पत्ते हैं वो गिरने लगेंगे, ठीक है। जो, जो जून का महीना, मई जून का महीना आएगा, उससे पहले पत्ते अपनी पत्तियां, पेड़ अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। तो पतझड़ प्रकार की जलवायु यहाँ पे है, पतझड़ प्रकार की वेजिटेशन होगा। अगर जब अपन जलवायु पढ़ेंगे राजस्थान की, अपन वनस्पति पढ़ेंगे, तो इसी पैटर्न को अपन उसके साथ फॉलो करेंगे, समझने में बहुत आसानी रहेगी। देखिए फिजिकल डिवीजन जैसा है आपका, फिजिकल डिवीजन के हिसाब से ही Geography डिसाइड होती है। आई बात समझ में? और जैसा फिजिकल डिवीजन है वहां पे वैसा ही क्लाइमेट भी डिसाइड होगा, क्लाइमेट जैसा है वनस्पति भी वहां पे वैसी ही पाई जाएगी। तो इन तीनों को एक वीडियो अपन ऐसा बनाएंगे, इन तीनों का कंपैरिजन करके राजस्थान की मैप में समझते हैं। तब तक के लिए अपन यहाँ पे ये देखते हैं डेसिडियस प्रकार की किसमें, उपार्द्र जलवायु में। फिर आपकी बचती है कौन सी, आर्द्र ह्यूमिड प्रकार की, और अति आर्द्र को दोनों को एक साथ ही रखा जाए तो ये हो गई आपकी कैसी, सदाबहार प्रकार की एवरग्रीन फॉरेस्ट। यहाँ पे इस क्षेत्र में क्या है कि लंबे ऊंचे प्रकार के पेड़ मिलेंगे और हमेशा हरे रहेंगे, क्योंकि बारिश रेनफॉल है वहां पे बहुत ज्यादा है, 150 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो चार अपन ने जलवायु जो प्रदेश है उसमें अपन ने बांटा। तो यहाँ पे जो अर्धशुष्क हो गया आपका सहारा प्रकार का, नहीं शुष्क वाला, शुष्क जलवायु हो गई आपकी कैसी, सहारा प्रकार की। अर्धशुष्क हो गया स्टेपी प्रकार की जलवायु। यहाँ पे जो पूर्वी प्लेन है, पूर्वी मैदान है आपके, उपार्द्र जलवायु डेसिडियस या फिर घनी वनस्पति, वनस्पति घने जंगल भी पाए जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। साल के वृक्ष पाए जाते हैं, घने रहते हैं, ठीक है। अति आर्द्र और आर्द्र को अपन मिलाएंगे तो ये है आपकी सदाबहार प्रकार की वनस्पति, वो दक्षिणी पूर्वी पठार और सिरोही और दक्षिणी बांसवाड़ा, दक्षिणी झालावाड़, इन तीनों को अपन मिलाएंगे तो आपकी हाईली ह्यूमिड 150 सेंटीमीटर और दक्षिणी पूर्वी जो पठार है वहां पे आपकी आर्द्र जलवायु। तो इस प्रकार से अपन इसको आसानी से समझ सकते हैं। यहाँ पे ध्यान रखने की जो इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो दो वर्षा रेखाएं हैं, एक तो आपकी 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा और दूसरी हो गई आपकी 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा और यहाँ पे 25 सेंटीमीटर वर्षा, इनकी लोकेशन आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है, उससे सारी चीजें आसान हो जाएंगी। तो इस प्रकार से राजस्थान को अपन ने, राजस्थान की जलवायु को अपन ने चार डिविजन्स में बांटा, ठीक है। तो वहां पे कैसी वेजिटेशन है, वनस्पति है कैसी है, वो भी अपन ने देखा, वहां पे वर्षा कैसी है, ह्यूमिडिटी कैसी है, सब चीजें अपन ने देखी। तो राजस्थान की जो जलवायु है इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। इससे संबंधित क्वेश्चंस होंगे वो अगली क्लास में अपन क्लास क्वेश्चंस भी लेंगे। और यहाँ पे ये वाला टॉपिक है जलवायु का, यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके साथ में एक चीज अपन और करेंगे, कि कोपेन और थानथवेट है उसकी जलवायु से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो ये क्लाइमेटिक रीजन्स हो गए, इन क्लाइमेटिक रीजन्स को कुछ कीवर्ड्स में, कोपेन क्या थे कि एक क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे और थानथवेट भी एक क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे। उन्होंने पूरी दुनिया को, पूरी जो अर्थ है उसको जलवायु प्रदेशों में बांटा। तो उनके कंसेप्ट के हिसाब से अर्ध शुष्क को क्या कहा गया, शुष्क को क्या कहा गया, सदाबहार को क्या कहा गया, उनके कुछ कीवर्ड्स हैं और वहां से हमेशा क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। उसकी एक अपन अलग से वीडियो बना लेंगे। तब तक के लिए thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।